देवरिया से आदित्य नारायन मिश्री की रिपोर्ट बिहार राज्य में नियोजित शिक्षिकों की मान सदन में पहले दिन से ही उठने लगी मानिय अद्यक्ष मौदय मौदय शिक्र साहब आपके अधिक चुने जाने पर हम ग्रांड डिमोक्राटिक सेकुलर फरंट की जानीब से और अपनी पार्टी एमाईम की जानीब से मुबारक बात प्रेश करते हैं और आज आपके चुने जाने के करम में जो दिरिश यहां पर देखा गया उससे जड़ा थोड़ी देर के लिट अफसोस हो सकता है लेकिन ये लोक तंद्र की और जम्होर्यत की बड़ी खुबसूरती है ये अखतलाप के बाद बिरोद के बाद भी जब कोई फैसला हो जाता है सब खुछी बहुती से तस्लीम कर लेके हमें आपसे विरूद रही आपके पार्टी और अडिय पीज़ की जो नजरीयात रहे हैं उससे विरूद डरूश यह लेकिन आप अप कुरसी पर बैठें उस पर हम आपको मभार्वाज बात देते हैं आपके पिरोत में हम खड़े जरूर थे और गड़बंदन का हिस्सा नहोने के बावजूद भी हम गड़बंदन की हमायत में खड़े थे लेकिन अब जब आप कुरसी पर बैठे हैं तो हम समझते हैं कि प्रेम चंद महान कहनीकार प्रेम चंद का अफसाना पेश्टर लोगों आपसे ये उमीद रखता है कि दू तीन बाते कही जाती हैं पखजधर निस्पक्ष और सत्त के पखजधर लोग निस्पक्ष लोग को अच्छा समझते हैं और आपको भी कुछ लोग निस्पक्ष कहना चाहते हैं लेकिन मैं कहना चाहता हूँ कि सड़क पर किसी इजद की इज़त लुटे तो वो पक्जदर हो सकता है बुराईयों का खड़ा वाला निस्पक्ष हो सकता है लेकिन उसका फरीजा है कि वो सब्त का पक्जदर होकर उसकी इज़त बचाए मैं आपको निस्पक्ष नहीं बलके सब्त का पक्जदर देखना चाहता हूं कि जिस कुर्शी पर आप बैठे हैं बिहार की जंता आप से आसा करती है कि सरकार अगर भटक जाए तो उसको लगाम लगाना आपको काम होगा ब्यार की बड़ी समस्याई हैं वक्त आएगा तो बात करूँगा फिलहाल में आपको मुबार्ण बात देते हुए मैं जिस सीमानचल से आता हूं व तो मैं आप से उम्मीद करता हूं कि बिहार की नई नस्र के सिख्षा देने वाले नियोजी सिख्षकों का पलायन वाले मजदूरों का बच्चों की पढ़ाई जो करोना से रुकी हुई है उसका और बिहार में समाजिक सौहाग बनाए रखने का और हमारी गुलनाज की जो यही आसा भी रखते हैं ताके आपके सदन में जो समय बुजारे जाए आने वाली प्रियूस पढ़नाज करें